कोडरमा जिले के डोमचांच प्रखंड अंतर्गत गेंदवाडी नीरू पहाड़ी के समीप सोमवार को कृष्ण कन्हैया फ्यूल सेंटर का उद्घाटन कार्यक्रम के मुख्य अतिथि झारखंड सरकार के श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग के मंत्री सत्यानंद भोक्ता, चतरा के पूर्व लोकसभा प्रत्याशी सह वरिष्ठ राजद नेता सुभाष यादव, विशिष्ट अतिथि बड़ी विधायक उमाशंकर यादव अकेला एवं उद्घाटनकर्ता महामंडलेश्वर सुखदेव दास जी महाराज ने संयुक्त रूप से फीता काटकर एवं नारियल फोड़कर किया। इससे पहले ढोल, नगाड़े, आतिशबाजी एवं गुलदस्ता देकर और माला पहनाकर अतिथियों का भव्य स्वागत किया गया। इस मौके पर अतिथियों ने फ्यूल सेंटर के संचालक प्रदीप यादव को शुभकामनाएं देते हुए कहा कि उन्होंने इस क्षेत्र में फ्यूल सेंटर की स्थापना कर क्षेत्र के लोगों को बड़ी राहत देने का काम किया है। कोडरमा और डोमचांच के बीच फ्यूल सेंटर की स्थापना होने से क्षेत्र के छोटे वाहन चालकों के साथ साथ बड़े वाहनों के चालकों को भी इसका काफ़ी लाभ मिलेगा। इस मौके पर कृष्ण कन्हैया फ्यूल सेंटर के संचालक प्रदीप यादव ने कहा कि कृष्ण कन्हैया फ्यूल सेंटर में कभी भी क्वालिटी और क्वांटिटी को लेकर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। उन्होंने बताया कि सभी लोगों के लिए फ्यूल सेंटर में 24 घंटे सेवा उपलब्ध रहेगी। इस मौके पर राजद कोडरमा जिला अध्यक्ष रामधन यादव, चंदवारा प्रमुख लीलावती देवी, डोमचांच नगर पंचायत उपाध्यक्ष पप्पू मेहता, जिला परिषद सदस्य शांति प्रिया, कैलाश यादव, सुरेश सिंह, वासुदेव यादव, सांसद प्रतिनिधि श्री राम यादव, सुरेंद्र यादव, शिवनाथ यादव, कांग्रेस जिला महासचिव नवनीत ओझा, गुड्डू कुमार, अनिल कुमार, महेंद्र तुरी, सुरेश साव, संतोष सिन्हा, दिव्यांशु पांडे, भीम सिंह, पूर्व मुखिया धर्मेंद्र यादव, सुनील यादव, विनोद यादव, श्याम सुंदर यादव, लखन राणा, चंद्रदेव यादव, पिंकू सिंह, सुरेश सिंह यादव, श्याम यादव, किशोर पंडित, संजय दास, मनोज रजक, अविनाश साव, बबलू मेहता समेत अन्य कई लोग उपस्थित थे। उद्घाटन के बाद मंत्री, विधायक समेत अन्य अतिथियों ने कृष्ण कन्हैया फ्यूल सेंटर के संचालक प्रदीप यादव के आवास पर पहुंचकर भोजन भी किया।